कि समस्याओं के समाधान का हल पाओगे, कि समस्याओं के समाधान का हल पाओगे यदि विज्ञान की ताकत को समझ जाओगे। महत्व ज्ञान और शिक्षा को दो, कि महत्व ज्ञान और शिक्षा को दो, शक्ति पहचानो विज्ञान को। अब समस्याओं का हल निकलना चाहिए, कि अब समस्याओं का हल निकलना चाहिए, हर छात्र में एक वैज्ञानिक नजर आना चाहिए। जय हिंद, जय भारत, माँ भारती के लाडलो, आप सभी का Gurukul Army ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज की जो क्लास होगी अपनी SCIENCE की, जो अपना जीत बैच चल रहा है, जो स्पेशली DelhiPolice के लिए चल रहा है, जिसमें SCIENCE की जो अपने चैप्टर वाइज चल रहा है, और इसमें जो CRPF की तैयारी कर रहे हैं जो बच्चे, और जो bstc की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की तैयारी कर रहे हैं और एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है ये क्लास है। तो जीत बैच की अभी SCIENCE की चल रही है और शाम को जो आठ बजे चलेगी अपनी क्लास मैथ्स की, वो भी इंपॉर्टेंट रहेगी। तो आज हम इस क्लास में वो डिस्कस करेंगे SCIENCE के बारे में कौन से क्वेश्चन छप सकते हैं एग्जाम में, उसके बारे में पूरी डिस्कस चर्चा करेंगे। जो हमने टॉपिक पढ़ा है उनके बारे में एक बार वापस एनालिसिस करेंगे कि हमने कौन कौन से क्वेश्चंस जो चैप्टर वाइज हमने पढ़े थे टॉपिक वाइज, तो कौन कौन से उस चैप्टर में से क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, कौन कौन से क्वेश्चंस हमें पूछे गए हैं, हमने जो चैप्टर पढ़ा है अभी तक उनके बारे में जो वापस क्वेश्चंस हमने आपके बीच लाए हैं तो उनका आपको आंसर देना है। क्या कौन कौन से उसमें क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, DelhiPolice में कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं और आगे कौन से क्वेश्चन पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है, वो सारी चर्चा इसमें करेंगे कि कुल मिला के SCIENCE का पूरा फंडा इसमें ऐड है आज। तो बिना किसी देरी की क्लास का आगाज करेंगे। एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए और मेहनत करते रहिए कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा। यू रूट करना बेट मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा मेरे लाडले। बिना किसी देरी के क्लास का आगाज करते हैं और आज की क्लास का पहला क्वेश्चन कि मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है। मानव रुधिर का जो पीएच मान है लाडले वो कितना होता है ये हमें बताना है। बिना किसी देरी के एक बार कमेंट सेक्शन में जल्दी से राइट आंसर दे दीजिए। देखते हैं रोहित, शंकर, मोहन, सतीश, बिल्कुल Army लवर, जी हाँ बिल्कुल आप सभी का राइट आंसर है जी हाँ सात पॉइंट चार होता है। कितना होता है लाडले? सात पॉइंट चार मानव रुधिर का पीएच मान होता है। बात करते हैं इसके अलावा अगर आपका जल का पूछ लिया जाए, किसका पूछ लिया जाए लाडले, अगर जल का पीएच मान पूछ लिया जाए तो उसका होता है सात होता है। बात करते हैं अगर समुद्री जल का पीएच मान भी आपको पूछ सकता है तो समुद्री जल का पीएच मान होता है वैसे आठ पॉइंट चार। तो उसके अलावा अगर जल के अलावा सबसे ज्यादा पूछा जाता है वो होता है दूध का। किसका पूछा जाता है लाडले? दूध का पीएच मान सबसे ज्यादा वैसे पूछा जाता है, तो दूध का पीएच मान आपको याद रखना है छह पॉइंट चार। ऐसा मान लेना कि दूध चौंसठ रुपये किलो भाव बिकता है, जल सात रुपये भाव बिकता है और जो मानव का रुधिर है वो चौहत्तर रुपये लीटर बिकता है। इसे इस तरीके से आप याद कर सकते हो। इसके अलावा अगर टमाटर का पीएच मान पूछ लिया जाए, किसका लाडले, एक टमाटर का पूछ लिया जाए तो इसका चार पॉइंट पाँच होता है पीएच मान। इसके अलावा मानव मूत्र का भी सबसे ज्यादा पूछा जाता है, तो मानव मूत्र का वैसे चार पॉइंट आठ से।
आगे तक अगर क्षार से भी होता है, इसका एग्जिट मान नहीं होता है, तो इसका जो मानव मूत्र का जो पीएच होता है वो 4.8 से 8.4 तक माना गया है औसतन। साथ में उतारते जाइए, रफ कॉपी फेयर कॉपी या पेन हाथ में ले लीजिए और साथ में उतारते जाइए, बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आज का जो अपना चैप्टर रहेगा। समुद्री जल का 8.4 या 8.5 समुद्री जल उतारते जाइए साथ में, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आज पूरा विवरण लगभग पूरा कर लेंगे आप। समुद्री जल का हो गया, उसके अलावा आज इसके अलावा सिरके का पूछ लिया जाता है। सिरके का जो पीएच मान होता है वो कितना होता है ये पूछ सकता है। तो सिरके का कितना होता है लाडले, सिरके का जो पीएच मान होता है लाडले वो होता है 3। सिरके का कितना होता है लाडले, 3 मान होता है पीएच का। और HCl का मान पूछ लिया जाए तो HCl का वैसे होता है 0 है, जबकि आमाशय में जो HCl होता है उसका पीएच मान 2 होता है, ये हमें ध्यान रखना है। नींबू का पूछ लिया जाता है लाडले, नींबू का, तो नींबू के क्या भाव बिकता है गुरुजी, चौबीस रुपये पाव बिकता है, तो 2.4 पीएच मान नींबू का होता है। NaCl का पूछ लिया जाए तो NaCl का लाडले 7 होता है। क्या होता है, NaCl का पीएच मान लाडले कितना होता है, 7 होता है। इसके अलावा जो आपके ज़्यादातर मानव रक्त से सबसे ज़्यादा पूछा जाता है और दूध का पूछ लिया जाता है, जल का पूछ लिया जाता है, इतने ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं। शराब का पूछ लिया जाता है, शराब सबसे ज़्यादा बिकती है, तो इस हिसाब से देखना है कि शराब सबसे ज़्यादा बिकती है, महीने में 28 दिन तो बिकती ही है। जो दारू पीते हैं या शराब पीते हैं वो लगभग 28 दिन तो महीने में पीते ही हैं, तो 2.8 पीएच मान होता है। बात करते हैं पीएच मान, तो पीएच मान है वो क्या होता है लाडले, वो अम्ल व क्षार की जो डेंसिटी है उसको मापने वाली स्केल होती है पीएच स्केल। क्या होती है, पीएच स्केल होती है, जो सोरेनसन नामक वैज्ञानिक ने दी थी। ने दी थी, किसने दी थी लाडले, सोरेनसन नामक वैज्ञानिक ने दी थी ये पीएच स्केल। सोरेनसन नामक वैज्ञानिक ने ये पीएच स्केल दी थी, जिसने बताया था कि जो पीएच मान होता है वो पीएच मान में वो स्केल का मान था लाडले आपके 7 से 14 तक। कितना था लाडले, 7 से 14 तक इसका मान था, जिसमें सॉरी 0 से 14 तक मान था, जिसमें 7 से 14 तक तो था आपका क्षार और 0 से 7 तक थे अम्ल। ठीक है, 7 पे क्या था लाडले, उदासीन मान। क्या था, 7 पे था उदासीन का मान। अगर इसमें ऐसा भी ट्रिक याद कर सकते हो, अनिल और शालिनी, हमने पहले बताया था कि अनिल एक लड़का था जिसकी शादी किससे हुई थी, लाडले शालिनी नाम की लड़की से हुई थी।
शालिनी नाम की लड़की से हुई थी। अब इससे ऐसा तरीका याद रख सकते हो कि शालिनी यानी सार, ठीक है, ली से यानी लाल और नी से मतलब नीला। क्या होगा? नी से मतलब हो गया नीला। तो सार वह कहलाते हैं जो लाल लिटमस को नीला करते हैं, सार कहलाते हैं। इसमें क्या हो गया? अम्ल, नीला, लाल। अम्ल वो होते हैं जो नीले लिटमस को लाल करते हैं, अम्ल कहलाते हैं। जिनका पीएच मान जीरो से सात तक होता है वो सारे के सारे अम्ल होते हैं। सात से चौदह तक वाले सारे के सारे क्षार होते हैं। ठीक है, सात वाला उदासीन होता है, जिसे जल का पीएच मान सात होता है तो वो उदासीन होता है। जी गुरु जी, इसके साथ में उतारते जाइए, बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर रहेगा आज का जो अपना है। इसके अलावा बात करते हैं अगला जो क्वेश्चन था अपना, सर्वदाता समूह, सर्वदाता रक्त समूह है कौन सा है? जिन्होंने पहले क्लास नहीं लिए उनके लिए बड़ा अच्छा रहेगा आज का जो सेशन रहेगा, उनका वापस रिवीजन भी हो जाएगा जो पहले क्लासें ले रहे थे, और जिन्होंने क्लास नहीं लिए उनके लिए आज रामबाण की तरह साबित होगी। जो पिछले क्लास का जो निचोड़ रहेगा वो वहाँ लगभग यहाँ कवर हो जाएगा। तो राइट आंसर बताइए कि सर्वदाता समूह है कौन सा है, कि सर्व जो रक्तदाता समूह है वह कौन सा है, एक बार कमेंट सेशन में जरूर छाप के बताएं। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर किसका आता है, सर्वदाता रक्त समूह। छाप दीजिए एक बार बिना किसी देरी के, और सेशन को एक बार दबा के शेयर कर दे मेरे लाडले। शेयर शेयर नहीं हो, देखते हैं आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा और कितने लोग इसको शेयर करते हैं एक बार इसका भी जरूर देखेंगे। छाप दीजिए एक बार सेशन में दबा के शेयर कर दीजिए बिना किसी देरी के। देखते हैं जी बिल्कुल रक्त समूह है, देखते हैं इसका विवरण, देखते हैं एक बार पूरा सर्वदाता समूह। जैसा कि पहले बात करते हैं रक्त समूह, इसका राइट आंसर तो पहले बताते हैं आप, जो रक्तदाता समूह है वो है ओ ग्रुप। कौन सा है? ओ समूह। अब इसके बारे में पूरी चर्चा करेंगे जी लाडले। बात करते हैं रक्त समूह की, तो रक्त समूह कितने प्रकार के होते हैं गुरुजी? रक्त समूह को चार भागों में बांटा है। कितने भागों में गुरुजी? चार भागों में बांटा है। और बांटा किसने? कार्ल लैंडस्टीनर ने। कार्ल लैंडस्टीनर नामक वैज्ञानिक ने इसे चार भागों में बांटा है। और चार कौन कौन से ग्रुप में है गुरुजी? एक तो ए है, दूसरा बी है, तीसरा ए बी है और चौथा ओ समूह है। कौन सा है? ओ समूह है। अब बात करते हैं इसके अलावा गुरुजी एक बी और ओ। सबसे क्वेश्चन पूछा जाता है सर्वदाता समूह, जो हमने उस टाइम भी हमने बताया था। तो दाता समूह मतलब सबको दे दिया, अगर देने के बाद हमारे पास क्या बचता है? कुछ नहीं बचता, जीरो बचता है, तो इसलिए जीरो हो जाता है। तो ये तो हो गया दाता समूह, मतलब किसी को दे दिया तो दान कर दिया, और दान करने के बाद हमारे पास बचता कुछ नहीं है, जीरो हो जाता है। तो ये जीरो की संख्या में जो प्रतीक होता है वो ओ होता है। तो ये हो गया दाता समूह, ग्रहण कर लिया। अब बात करते हैं सर्वग्राही की। इसकी बात करते हैं लाडले सर्वग्राही की। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए आपको कि सर्वग्राही समूह कौन सा है, तो सर्वग्राही समूह छाप दीजिए एक बार, देखते हैं चार ऑप्शन आपके सामने, छाप दीजिए, देखें कौन इसका राइट आंसर होगा। सर्वदाता तो हमने देख लिया, ओ समूह तो सर्वग्राही समूह देखते हैं। बिल्कुल देखो इसके पास एक प्रतीक है, इसके पास भी एक प्रतीक चिन्ह है, इसके पास डबल संख्या है और इसके पास एक है, तो डबल किसके पास है, ए बी किस पास, क्योंकि जिसके पास कुछ आएगा तभी तो वो ज्यादा होगा। तो बाकी तीन जो संख्या सिंगल है, इसके पास डबल है, तो ये ग्रहण करता है, तो सर्वग्राही कौन सा हुआ गुरुजी, सर्वग्राही समूह हो गया ए बी। कौन सा हो गया, ए बी ग्रह, जो सर्वग्राही हो गया लाडले। ठीक है, ये दो क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं। बात करते हैं इसके अलावा पॉजिटिव और नेगेटिव की। लाडले सर हमने तो बहुत बार सुना है कि A positive, B positive, A B positive या बी नेगेटिव, ऐसा सुना था, वो क्या लपड़ा है उसके बारे में एक बार चर्चा करेंगे। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे इसके बारे में विवरण करेंगे। बिल्कुल, अब आगे बात करते हैं आपके जो पॉजिटिव और नेगेटिव की बात। तो इसकी बात ऐसा करते हैं कि लाडले एक विनर नामक वैज्ञानिक था, विनर प्लस जो कार्ल लैंडस्टीनर, कार्ल लैंडस्टीनर नामक वैज्ञानिक थे, इन दोनों ने मिलके जो आर एच फैक्टर है, क्या है लाडले, आर एच फैक्टर, इस आर एच कारक की खोज की थी। किसकी की थी, आर एच कारक की खोज की थी। और खोज किस किसमें की थी लाडले, वो खोज की थी आपके एक मक्का का रिसस, मक्का का रिसस नामक बंदर में, मक्का का रिसस नामक एक बंदर था, उस बंदर में एक आर एच कारक की खोज की थी, एक कारक था उसकी खोज की थी और उसको नाम आर एच दिया था। और आर एच इसलिए दिया था क्योंकि इसका जो नाम था रिसस था, तो यहां से इसको आर एच को उठाया था और इसीलिए इस कारक को आर एच नाम दिया था। तो ठीक है गुरुजी, आर एच तो नाम दे दिया, हमें तो ऐसा सुना है कि ए पॉजिटिव बी पॉजिटिव होता है, यहाँ पे तो आप आर बता रहे हो। बिल्कुल इसका भी विवरण आपको बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे, बात करते हैं इसके अलावा जी बिल्कुल बात करते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव की। तो पॉजिटिव और नेगेटिव की यह है कि जिनके रक्त समूह में आर एच पाया जाता है, जिनमें रक्त समूह में आर एच कारक पाया जाता है वो तो होंगे पॉजिटिव। जैसा मान लिया कि मेरा ब्लड ग्रुप ए ग्रुप है और मेरा ए ग्रुप के अंदर अगर मेरे आर एच कारक पाया जाता है इसलिए मेरा हो जाएगा ए पॉजिटिव लाडले, और अगर मेरे ब्लड ग्रुप में अगर आर एच कारक नहीं है तब मेरा हो जाएगा ए नेगेटिव। क्या हो जाएगा लाडले, ए नेगेटिव। जबकि भारत में कितने, किसमें गुरुजी लाडले, भारत में लगभग सत्तानवे प्रतिशत मनुष्यों का ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है, आर एच कारक पाया जाता है, जबकि तीन परसेंट मनुष्य में आर एच कारक नहीं पाया जाता है। ठीक है, ओ नेगेटिव सबसे कम पाए जाने वाला रक्त समूह है। ये भी आपको ध्यान रखना होगा। जो आपने सुल्तान पिक्चर देखी थी उसमें आपको इसका पता लगा होता, क्योंकि वो दंगल खेलने बाहर चला जाता है और उसको वापस रक्त नहीं मिलता है उसकी बेटी को, उसकी डेथ हो जाती है। ठीक है, ऐसा ही तो था बिल्कुल। तो आर एच कारक जिनमें उपस्थित होता है उनमें पॉजिटिव वो कहा जाता है, और जिनमें आर एच कारक उपस्थित नहीं होता है उन्हें ए नेगेटिव या बी नेगेटिव या ओ बी नेगेटिव, जो भी आपका ए बी नेगेटिव कहेंगे। जिसमें आर एच कारक उपस्थित नहीं होगा उसका ब्लड ग्रुप नेगेटिव होगा, और जिसमें आर एच कारक उपस्थित होगा, या ऐसा लिख सकते हो आप, बिल्कुल देखते हैं, साथ में लिखते जाइए, जिनमें आर एच कारक उपस्थित होता है उन्हें पॉजिटिव व जिनमें उपस्थित न हो, जिनमें आर एच कारक अनुपस्थित हो उसे नेगेटिव रक्त समूह कहा जाता है। रक्त समूह होते हैं या रक्त समूह होते हैं। साथ में स्क्रीनशॉट लेते जाइए, अगर कॉपी पेन है तो साथ में लिखते जाइए, क्योंकि लिखने से आपको ज़्यादा याद होगा। हम तो ये कहते हैं कि आप पहले लिख लीजिए, रफ कॉपी में लिखते जाइए, उसके बाद फिर कॉपी में उतारिए, ताकि आप डबल ज़्यादा लिखोगे और जितना ज़्यादा लिखोगे उतना ही आपको ज़्यादा समझ में आएगी। तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर बात करते हैं। बिल्कुल, अब बात करते हैं मानव मस्तिष्क का, जो अगला क्वेश्चन रहेगा अपना, मानव मस्तिष्क का वजन। क्वेश्चन था गुरुजी, मानव मस्तिष्क का वजन, मानव मस्तिष्क का वजन कितना है? ये मानव मस्तिष्क का वजन कमेंट सेक्शन में साथ दीजिए एक बार, मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है, देखते हैं इसका। सबसे पहले राइट आंसर कौन बताता है, तो मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है? जी बिल्कुल, बिना किसी देरी के राइट आंसर छाप लेते हैं लाडले। तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम मानव मस्तिष्क का वजन होता है। कितना होता है गुरुजी? तेरह से चौदह सौ ग्राम तक मानव मस्तिष्क का वजन होता है। बात करते हैं इसके अलावा मानव का मस्तिष्क होता है वो कपाल अस्थियों से ढका रहता है। किससे अस्थियों से गुरुजी? जो कपाल अस्थियां होती है, कपाल अस्थियां होती है, इस कपाल अस्थियों से जो मानव का मस्तिष्क है वो ढका रहता है। और मानव में जो कपाल अस्थियाँ होती है लाडले वो कितनी होती है? आठ अस्थियाँ होती है। कितनी अस्थियाँ होती है मानव कपाल में? आठ अस्थियाँ होती है जो खोपड़ी के ऊपर यहाँ पे पाई जाती है, जो आठ अस्थियाँ होती है। बात करते हैं इसके अलावा नीचे की ओर बात करें कपाल अस्थियों के अलावा मानव मस्तिष्क में कई बार देखा होगा आपकी जो मानव मस्तिष्क का वजन है वो पुरुषों का 50 ग्राम ज़्यादा होता है, 500 ग्राम ज़्यादा होता है महिलाओं की बजाय। कई बार आपको देखने को मिला होगा तीन सौ, तेरह सौ ग्राम या साढ़े तेरह सौ ग्राम तो माना जाता है महिलाओं का और चौदह सौ ग्राम माना जाता है पुरुषों का। और उसी प्रकार हृदय का वजन भी उनमें दोनों में डिफरेंट है, महिला का वजन कम होता है और मनुष्य का ज़्यादा होता है। ये भी आपको ध्यान में रखना होगा, अगर ऑप्शन में आगे कहीं आपको देखने को मिले तो ये आपको ध्यान में रखना है जी। साथ में लिखते जाइए। बात करते हैं इसके मस्तिष्क की, तो जो प्रमस्तिष्क है सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा सकता है प्रमस्तिष्क से। तो प्रमस्तिष्क क्या होगा? प्रमस्तिष्क से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मानव शरीर का या मानव शरीर का सबसे बड़ा भाग, मानव शरीर के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? तो मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग मानव के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग, सबसे बड़ा भाग वह महत्वपूर्ण भाग भी, सबसे बड़ा भाग कौन सा है लाडले? प्रमस्तिष्क मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है जो महत्वपूर्ण भी होगा और जो दो गोल, दो अर्ध गोलार्धों में विभक्त रहता है। कितनों में गुरुजी? दो अर्ध गोलार्धों में, दो अर्ध गोलार्धों में, दो अर्ध गोलार्धों में ये विभक्त रहता है या बटा हुआ होता है वृक्क के माध्यम। इसके अलावा बात करते हैं प्रमस्तिष्क का क्षेत्रफल जितना अधिक होगा वह उतना ही व्यक्ति बुद्धिमान होगा या जो उसकी आईक्यू लेवल है वो उतनी ही ज्यादा होगी, जितना इसका क्षेत्रफल ज्यादा होगा। बात करते हैं अनुमस्तिष्क की, जो प्रमस्तिष्क के नीचे होता है, इसी मस्तिष्क का भाग होता है एक अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क जो कहाँ होता है लाडले? वो आपके प्रमस्तिष्क के नीचे स्थित होता है। कौन सा? अनुमस्तिष्क। बात करते हैं अनुमस्तिष्क जो नीचे स्थित होता है और इसका मुख्य कार्य होता है शरीर की पेशियों को गति पर नियंत्रण करना और शरीर का संतुलन बनाए रखना। क्या होता है? शरीर संतुलन का मुख्यतः कार्य होता है। शरीर के जो संतुलन बनाए रखने का सर्वप्रथम महत्वपूर्ण कार्य होता है वो किसका होता है लाडले? अनुमस्तिष्क का होता है। और बात करते हैं मेडुला ऑब्लोंगेटा जो भी इंपॉर्टेंट होता है, जो मस्तिष्क के पश्च भाग में बेलनाकार स्थित होता है। मेडुला ओब्लोंगेटा, मेडुला ओब्लुगेटा कहाँ पे होता है लाडले? वो पश्च भाग में, मस्तिष्क के पश्च भाग में स्थित होता है मेडुला ओब्लोंगेटा, जो इंपॉर्टेंट है मस्त मस्तिष्क के लिए। बात करते हैं ये बेलनाकार होता है और इसके जो भाग में मेरुरज्जु निकलती है, इसमें क्या होती है, मेरुरज्जु कहाँ निकलती है ये भी पूछा जाता है। तो मेरुरज्जु कहाँ से निकलती है? वो लाडले मेडुला ओब्लिगेटा से निकलती है। इसके अलावा बात करते हैं जैसे हृदय की धड़कन, रक्तदाब, भोजन का पाचन, छींक, खांसी, उल्टी आदि की क्रियाओं पर नियंत्रण कौन कर रखता है? मेडुला ओब्लिगेटा ये सभी पे नियंत्रण रखता है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलेंगे। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं। जी बिल्कुल, अगला क्वेश्चन था आपका जो पूछा गया था, हमारा बनाया गया टीम के द्वारा जो क्वेश्चन था जो आरबीसी से रिलेटेड संबंधित था, जिसमें क्वेश्चन था कि आरबीसी का कब्रिस्तान क्या था? आरबीसी का आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? आरबीसी से कहा जाता है। तो छाप दीजिए एक बार राइट आंसर, आरबीसी का कब्रिस्तान। जो अपना जो Science का टॉप जो आपने रक्त रुधिर वाला चैप्टर हम चल रहा था उसमें हमने बताया था। तो छाप दीजिए जिन्होंने अपनी क्लास ली है एक बार आरबीसी का कब्रिस्तान। देखते हैं सबसे पहले इसका राइट आंसर कौन देता है। बिल्कुल बिल्कुल पलिहा, किसको लाडले? पलिहा। प्लीहा को क्या कहा जाता है गुरुजी? आरबीसी का कब्रिस्तान या रुधिर बैंक भी कहा जाता है, या रुधिर बैंक, रुधिर बैंक भी किसे कहा जाता है लाडले? वो भी आपके प्लीहा को कहा जाता है, और आरबीसी का कब्रिस्तान भी इसे ही कहा जाता है। इसके अलावा लाल जो लाल अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण होता है, कहाँ पे होता है गुरुजी? लाल अस्थि मज्जा में आरबीसी का निर्माण होता है, और भ्रूणीय अवस्था में यकृत व प्लीहा में होता है। भ्रूणीय अवस्था में तब कहाँ होता है गुरुजी? यकृत में और प्लीहा में इसका निर्माण होता है। इसके अलावा जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो क्वेश्चंस की ओर बात करते हैं जो आपके हृदय से रिलेटेड था। जी बिल्कुल, हृदय की धड़कन को नियंत्रित कौन करता है, ये क्वेश्चन था अपना। तो छाप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में कि हृदय की धड़कन को नियंत्रित, हृदय की धड़कन को नियंत्रित कौन करता है? आप दीजिए एक बार कमेंट सेशन में राइट आंसर। हृदय की धड़कन को नियंत्रित कौन करता है लाडले, एक बार कमेंट सेशन में जरूर बताएं। देखते हैं, बिल्कुल साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में राइट आंसर। जी बिल्कुल बिल्कुल जी हाँ, आपका राइट आंसर है पेस मेकर, राइट आंसर बिल्कुल लाडले, पेस मेकर। राइट आंसर देते रहिए ताकि आप हमारा भी हौसला बढ़ा रहे और आंसर जरूर दीजिए। हमने जैसे अपनी जो क्लास चलती है सुबह ब्रह्मास्त्र सीरीज, उसमें भी हम आपको रोज रोज बोलते हैं कि आंसर जरूर दीजिए। कि आंसर देने से अगर आप गलत भी आंसर दोगे तो उसका फिर हम राइट आंसर देंगे तो वो आप क्वेश्चंस कभी भी नहीं भूल पाओगे। इसलिए हम बार बार आपको कहते हैं, भले ही आपको आंसर ना आए पर आप आंसर ज़रूर बताएं, क्योंकि आप अगर गलत आंसर भी बताओगे तो उसके बाद में आपको उसका राइट आंसर मिलेगा। इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन था अपनी टीम का, वो था गुरुजी मास्टर ग्रंथि का। कि मास्टर ग्रंथि किस ग्रंथि को कहा जाता है? क्या लाडले कि मास्टर ग्रंथि, मास्टर ग्रंथि किस ग्रंथि को कहा जाता है? मास्टर ग्रंथि किस ग्रंथि को कहा जाता है? साफ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में राइट आंसर। देखते हैं इसका सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है। जी बिल्कुल बिल्कुल जी हाँ लाडले, बिल्कुल रोहित Army फैन आपका राइट आंसर है। मास्टर ग्रंथि लाडले पीयूष ग्रंथि को कहा जाता है। किसको कहा जाता है लाडले? पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है, क्योंकि सभी ग्रंथियों पर नियंत्रण कौन करते हैं लाडले? पीयूष ग्रंथि करते हैं। कौन करती है? पीयूष ग्रंथि करती है जो सभी ग्रंथियों पे। और पीयूष ग्रंथि के ऊपर भी अधिपत्य किसका रहता है लाडले? वो रहता है हाइपोथैलेमस का। तो हाइपोथैलेमस को क्या कहा जाता है? मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड। क्या कहा जाता है लाडले? मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड किसे कहा जाता है? हाइपोथैलेमस को। यहां पे साथ में लिख लेते हैं एक बार हाइपोथैलेमस का बारे में। Hypothalamus master of master gland, master of master gland, ठीक है। इससे आप ये याद रखना कि भूख प्यास, भूख प्यास, तृष्णा, घृणा, वो सारे के सारे किस कारण होते हैं लाडले?
हाइपोथैलेमस के कारण होते हैं। कई बार कहते हैं ना, जिंदगी में ऐसे रुझाव भी आते हैं, जैसे 18 से आपके 25 तक के लमसम उस काल में कि भूख प्यास नहीं लगती है, नींद नहीं आती है, चैन नहीं आता है, तो लाडले वो लवेरिया बीमारी नहीं है, वो सारी की सारी आपकी हाइपोथैलेमस है। तो हाइपोथैलेमस के कारण वो नींद प्यास, भूख प्यास नहीं लगती है। वो दिखावटी बात है नहीं कि नींद नहीं आती है, चैन नहीं आता है, वो कुछ नहीं होता, वो सारा का सारा हाइपोथैलेमस का कार्य होता है। और सभी ग्रंथियों पे आधिपत्य किसका रहता है? हाइपोथैलेमस का रहता है। सभी ग्रंथियों पे नियंत्रण किसका रहता है? हाइपोथैलेमस का रहता है। और उससे नीचे कौन सी होती है गुरुजी? पीयूष ग्रंथि होती है, जो मटर के दाने के समान होती है, जो वृद्धि हार्मोन भी स्रावित करती है। कौन सी गुरुजी? गुरुजी वृद्धि में सहायक, वृद्धि में सहायक कौन सी होती है गुरुजी? पीयूष ग्रंथि होती है। अगर पीयूष ग्रंथि काम करेगी तो वृद्धि करेगी इंसान, इंसान का जो बोनापन होता है वो किस कारण होता है? पीयूष ग्रंथि के कारण। अगर पीयूष ग्रंथि काम करेगी तो बोना इंसान नहीं रहेगा, ओछा नहीं रहेगा। बात करें सभी ग्रंथियों पर आधिपत्य किसका रहता है? पीयूष ग्रंथि का, इसलिए इसे मास्टर ग्रंथि कहते हैं। और इसके ऊपर भी किसका रहता है गुरुजी? पीयूष ग्रंथि हाइपोथैलेमस का रहता है, इसलिए इसे मास्टर ऑफ मास्टर ग्लैंड कहा जाता है। ऐसा मान लो कि पीयूष ग्रंथि तो एक कॉलेज या स्कूल के प्रिंसिपल है और ये है हेडमास्टर या निर्देशक। कौन है? संचालक निर्देशक कौन है? हाइपोथैलेमस। हेडमास्टर कौन है? पीयूष ग्रंथि। और बाकी ग्रंथियां टीचर है, ऐसा मान लेना, ठीक है। इसके अलावा पीयूष ग्रंथि के बारे में एक बात और इंपॉर्टेंट है जो सबसे ज्यादा है कि यह सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि भी है, सबसे छोटी अंतःस्रावी, सबसे छोटी अंतःस्रावी, सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है, ठीक है। जो बड़ा इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर वाइज चल रहा है, तो सभी बच्चे इस जो अपनी जीत बैच चल रही है उसमें जरूर जुड़े। रोज शाम को छह बजे अपनी ये क्लास आती है और सुबह सात पंद्रह पे ब्रह्मास्त्र सीरीज आती है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट रहेगी आप सभी के लिए, आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। जो आपकी जो सुबह की ब्रह्मास्त्र सीरीज आती है बीस पच्चीस मिनट की, लगभग पच्चीस के तीस मिनट के लगभग होती है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि उसमें पहले टीम के द्वारा सौ क्वेश्चन तैयार किए जाते हैं। उन सौ क्वेश्चन में से जो इंपॉर्टेंट बीस क्वेश्चन होते हैं वही क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करते हैं, जिसमें आपके करंट के क्वेश्चंस होते हैं, करंट के जो डेली पांच क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं वही क्वेश्चन आपको करवाए जाते हैं। उसके अलावा दिवस के क्वेश्चन वहां पे करवाए जाते हैं। दूसरी बात, रीजनिंग के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं जो हर शिफ्ट में वाइज जैसा देखा गया है और आगे भी देखते आए हैं कि कौन कौन से रीजनिंग के ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उन्हीं में से जो क्वेश्चंस बनने को तैयार होकर आपके सामने आते हैं। बात करते हैं SCIENCE की, तो SCIENCE के क्वेश्चन वही पूछ उसमें डाले जाते हैं जो एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है और उस लेवल का जो अभी तक एग्जाम में पूछा जा रहा है वैसा ही उसमें किया जाता है। और जीके क्वेश्चन भी वही किए जाते हैं। तो पहले सौ क्वेश्चन तैयार करके उनमें से बीस क्वेश्चन छाटे जाते हैं। तो उस क्वेश्चन जो आपकी सुबह की क्लास आती है उसमें चार घंटे लगते हैं पहले, उसके बाद आपके बीच वो आती है। तो बड़ी मेहनत के साथ हमारी टीम है जो मेहनत करके आपके बीच ये क्लास लाती है सुबह ब्रह्मास्त्र सीरीज। उसके बाद जो शाम को छः बजे अपनी SCIENCE की क्लास आती है और फिर अभी आठ बजे आने वाली आपकी मैथ्स की क्लास, उससे भी जुड़ना ना भूले।
कड़ी मेहनत के साथ आपके बीच में आती है, क्योंकि जिस, जैसा कि हमने जो अभी agniveer के पहले एग्जाम चल रहे थे उससे हमने पहले जो अपना सीरीज चलवाया था agniveer के लिए कि इनमें से जो मस्ट क्वेश्चन थे उनमें से हर शिफ्ट में अपने क्वेश्चंस आ रहे थे, क्योंकि टीम ने बड़ी कड़ी मेहनत के साथ वो तैयार किया था, इसलिए वो क्वेश्चंस आ रहे थे। तो मेहनत करते रहो, मेहनत करने को सफलता अवश्य प्रदान होगी। इसीलिए कहा है कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समुद्र भी आएगा, यू रूट करना बेट मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा मेरे लाडले। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं, बात करते हैं इसके अलावा। बिल्कुल अगला जो क्वेश्चन था अपनी टीम का, अगला क्वेश्चन क्या था लाडले, प्लाज्मा का रंग से रिलेटेड क्वेश्चन था, टीम के द्वारा बनाया गया था। ये क्वेश्चन था बच्चों को पूछना है, ये क्वेश्चन था बच्चों के लिए कि प्लीहा का रंग, या सॉरी वो प्लाज्मा का रंग था, सॉरी उसमें क्या पूछा था लाडले की प्लाज्मा का रंग कैसा था, प्लाज्मा का रंग, प्लाज्मा का रंग पूछा था कि प्लाज्मा का रंग कैसा होता है। एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए जी। बिल्कुल बिल्कुल प्लाज्मा का जो रंग होता है लाडले वो कितना होता है, कैसा होता है, हल्के पीले रंग का, हल्के पीले रंग का लाडले उसका कलर होता है। इसके अलावा बात करते हैं रक्त में जो प्लीहा होता है उस जो प्लाज्मा होता है, प्लाज्मा कितना प्रतिशत होता है रक्त का लाडले, वो होता है आपका पचपन प्रतिशत रक्त का पचपन प्रतिशत क्या होता है गुरुजी, प्लाज्मा होता है, और प्लाज्मा में भी बानवे प्रतिशत होता है जल। कितना होता है, बानवे प्रतिशत होता है जल। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा बात करते हैं रुधिर कोशिकाओं की, तो रुधिर कोशिकाओं की कितना प्रतिशत भाग करती है, वो करती है पैंतालीस प्रतिशत इसका भाग में निर्माण में सहायक होता है। साथ में लिखते जाइए। इसके अलावा जो क्वेश्चन था अपना जो टीम के द्वारा दूसरा क्वेश्चन था लाडले वो आरबीसी से, किससे था कि आरबीसी का जीवन काल, आरबीसी का जीवन काल कितना होता है, आरबीसी का जो जीवन काल होता है वह जीवन काल कितना होता है, ये क्वेश्चन आपको पूछा गया था टीम के द्वारा। तो सब दीजिए एक बार कमेंट सेशन में राइट आंसर, आरबीसी का जीवन काल। जी बिल्कुल रेड ब्लड सेल, लाल रक्त कणिका, बिल्कुल बिल्कुल 120 दिन लाड़ दे, ठीक है 120 दिन होता है आरबीसी का जीवन काल। कितना होता है लाड़ दे, 120 दिन आरबीसी का जीवन काल होता है। बात करते हैं इसके अलावा पादप से रिलेटेड क्वेश्चन था, पादप हार्मोन, बिल्कुल तो पादप वह कौन सा पादप हार्मोन है, क्वेश्चन पूछा गया था कि वह कौन सा पादप हार्मोन है जो फलों को पकाने में सहायक होता है। क्वेश्चन है फलों को पकाने में सहायक, फलों को पकाने वाला पादप हार्मोन का नाम, पादप हार्मोन का नाम बताइए। तो चाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में अपने जो पादप हार्मोन्स है उसकी दो क्लासें हमने पूरी ले रखी है, पूरे पादप हार्मोन का जो पूरा चैप्टर है हमने पढ़ लिया है, तो एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं इसका राइट आंसर। देखते हैं इसका कोई राइट आंसर सबसे पहले कौन देता है। जी बिल्कुल, रोहित, संचित, अंकित, योगेश, Army लवर, बिल्कुल फौजी वाला। जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल आपका राइट आंसर है इथाइलिन। कौन सा है लाडले? इथाइलिन पादप हार्मोन है जिसके द्वारा फलों को पकाने में सहायता मिलती है। यह यह पादप हार्मोन फलों को जल्दी से पकाने हेतु प्रयुक्त किया जाता है। पादप फलों को जल्दी से पकाने हेतु पादप हार्मोन में संबंधित इसे इथाइलिन का प्रयोग किया जाता है। बात करते हैं इसके अलावा एक पूछा गया था एक कृत्रिम हार्मोन, कृत्रिम हार्मोन को भी पूछा गया था कि कृत्रिम हार्मोन कौन सा है। तो कृत्रिम हार्मोन कौन सा है, पादप हार्मोनों में से पूछा जाए था जल्दी पकाने में किस हार्मोन का प्रयोग किया जाता है, ये पूछा गया था। इथाइलिन का किया जाए, बात करते हैं कृत्रिम हार्मोन, तो कौन सा कृत्रिम हार्मोन ये पूछा गया था। तो कौन सा पादप हार्मोन है वो कृत्रिम हार्मोन है। कृत्रिम हार्मोन के बारे में हमें बताना है, तो बता दीजिए एक बार कृत्रिम हार्मोन कौन सा है, देखते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल रोहित तेरा राइट आंसर है एफसीसी का अम्ल, बिल्कुल एफसीसी का अम्ल बिल्कुल राइट आंसर आपका। एफसीसी का अम्ल जिन्हें कृत्रिम हार्मोन भी कहा जाता है, यह हार्मोन बीजों को प्रस्फुटन में रोकता है, शीत भंडारण के लिए प्रस्फुटन को रोकता है। इसके अलावा जो दूसरा अगला क्वेश्चन पूछा गया था वो था नवजात शिशु से रिलेटेड था कि नवजात शिशु में जो धड़कन दर है, नवजात शिशु, नवजात शिशु की धड़कन दर कितनी होती है ये पूछा था आपका, जो हमने करवा दिया था पहले ही। इसका राइट आंसर बता दीजिए। सारे के सारे क्वेश्चन अपनी क्लास में से पूछे गए हैं जो इंपॉर्टेंट है, जो अभी तक एग्जाम में पूछे भी गए हैं और रिपीटेड भी होते हैं, और जो क्वेश्चंस अभी तक नहीं पूछे गए हैं आगे पूछने की संभावना है वो भी क्वेश्चंस आपको करवाए जाते हैं। तो जो नवजात की जो धड़कन है, धड़कन दर कितनी होती है वो हमें बताना है।
देख लीजिए एक बार राइट आंसर, देखते हैं इसका। सबसे पहले राइट आंसर कौन देता है लाडले? आप दीजिए एक बार। जी बिल्कुल, नवजात की जो धड़कन दर होती है लाडले वो 130 होती है। कितनी होती है लाडले? 130 प्रति मिनट सेकंड के हिसाब से होती है। कितनी होती है? प्रति मिनट, मात्र क्या है? प्रति मिनट। तो नवजात की जो शिशु धड़कन दर होती है वो गुरुजी 130 होती है। और वयस्क की कितनी होती है लाडले? वयस्क की होती है लाडले बहत्तर प्रति सेकंड मिनट, सॉरी बहत्तर प्रति मिनट होती है वयस्क की। और शिशु की होती है, नवजात शिशु की 130 प्रति मिनट धड़कन दर होती है। इसके अलावा बात करते हैं इसी में कि लाडले आगे बात करते हैं कि वयस्क की धड़कन दर हो गई। अब बात करते हैं एक बार पंप करने में हृदय, हृदय के द्वारा एक बार, एक बार पंप करने में, एक बार पंप करने में कितना एमएल रक्त निकलता है या कितना एमएल रक्त पंप करता है, ये क्वेश्चन था। तो इसका राइट आंसर बताइए एक बार, देखते हैं, देखते हैं बिल्कुल इसका राइट आंसर बता दीजिए एक बार कमेंट सेशन में। एक बार जैसे रक्त हृदय पंप करेगा तो कितना एमएल रक्त को पंप करेगा, कितना रक्त एमएल निकलेगा एक बार पंप करने में? जी बिल्कुल बिल्कुल सत्तर एमएल। जी हाँ, कितना होता है गुरुजी? सत्तर एमएल, सत्तर एमएल रक्त को पंप करता है। तो मान लिया सत्तर एमएल। इसके अलावा इसके बारे में और थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, ठीक है जी गुरुजी बिल्कुल, क्यों नहीं करेंगे। जैसा ही एक मिनट में कितनी लाड़ दे, एक मिनट में कितनी बार धड़का लाड़ दे? बहत्तर बार धड़का, ठीक है। और एक बार धड़कने में, एक बार धड़कने में सत्तर एम एल होता है, एक बार धड़कने में सत्तर एम एल रक्त निकलता है। तो बहत्तर बार धड़कने में, तो बहत्तर बार धड़कने में कितना एम एल रक्त निकलेगा? तो बहत्तर इंटू सत्तर, तो पाँच हजार चालीस, पाँच हजार चालीस, लगभग पाँच लीटर एक मिनट में। क्योंकि बहत्तर बार धड़का कितने मिनट में लाड़ दे? एक मिनट में, ठीक है, एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है तो बहत्तर बार धड़के में कितना होगा? पाँच हजार चालीस, लगभग पाँच लीटर, लगभग कितना हो गया गुरुजी? पाँच लीटर से ज़्यादा ही हो जाता तो पाँच लीटर। तो एक मिनट में पाँच लीटर रक्त को पंप करता है, मतलब एक मिनट में शरीर में लगभग पाँच लीटर रक्त होता है, उसको एक मिनट में पूरा हृदय से निकल जाता है। तो सबसे व्यस्ततम अंग भी हो गया हृदय। तो इसका ख्याल रखिए, हृदय से कभी भी दूसरे किसी किसी के हृदय को हर्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा कार्य कौन करता है, हर्ट करता है। तो हृदय को सदा खुश रखिए, इसके साथ कभी छल कपट ना कीजिए। हृदय सबका सेम होता है, तो एक हृदय से दूसरे हृदय का ख्याल भी रखा करें, किसी को हर्ट ना करें। अगर किसी से रिश्ता भी रखते हो तो पूरे हृदय से साथ रखिए उसको, बिना किसी छल कपट द्वेष के। ऐसा नहीं है कि किसी का मजाक बनाए या किसी को हर्ट करें, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो हृदय से लगाव रख, रखना चाहिए सभी को, एक दूसरे का हृदय का ख्याल भी रखना चाहिए। और रिश्ता वही होता है जो बिना किसी छल कपट द्वेष के होता है, बिना किसी द्वेष के होता है, बिना किसी पर्पज के होता है, वही रिश्ता एक सच्चा रिश्ता कहलाता है। तो रक्त जो हृदय से रिश्ता होता है वो बड़ा सबसे इंपॉर्टेंट होता है, तो इसका ख्याल रखा करें। बात करते हैं इसके अलावा, इतनी बात कर लिए तो थोड़ा सा और बात कर लेते हैं गुरुजी, बिल्कुल कर लेते हैं, क्यों नहीं कर लेते हैं। अगली बात करते हैं इसके अलावा कि पाँच लीटर रक्त कर लिया तो एक बार पंप करने में कितना गुरुजी सत्रह एम एल निकलता है, ठीक है। तो एक इसमें लगा समय कितना होगा कि एक मिनट में तो बहत्तर बार धड़कता है, तो एक बार धड़कने में कितना समय लगेगा? जी हाँ, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, एक बार धड़कने में लगा समय में कितना समय लगता है, कितना समय लगता है, ये क्वेश्चन पूछा एग्जाम में पूछा गया था एसएससी में ये कि एक बार धड़कने में लगा समय बताइए, मनुष्य का हृदय का एक बार धड़कने में समय लग, कितना समय लगता है? तो गुरुजी एक मिनट में बेहतर बार धड़कता है, तो एक बार धड़कने में जो लगा समय वो हमें ज्ञात करना है। तो बिल्कुल क्यों नहीं ज्ञात कर लेंगे, क्योंकि एक मिनट में लाडले साठ सेकंड होती है, ठीक है, तो साठ सेकंड होती है तो हमें एक बार धड़कने में बताना है, और एक मिनट में गुरुजी बेहतर बार धड़कता है, ठीक है। तो गुरुजी मान ली हमने कि साठ सेकंड होती है बेहतर बार धड़कता है, तो लाडले जीरो पॉइंट आठ सेकंड। तो लाडले जब हृदय एक बार धड़केगा तो एक बार धड़कने में जो लगा समय होगा वो लाडले जीरो पॉइंट आठ सेकंड होगा, और जीरो पॉइंट आठ सेकंड में हृदय एक बार धड़क लेगा, और एक बार धड़कन में आपकी जो सत्तर एम एल रक्त है वो पंप कर देगा। कितना कर देगा गुरुजी? सत्तर एम एल रक्त को पंप कर देगा, ठीक है जी बिल्कुल। इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं। सत्तर एम एल रक्त को पंप कर लेता है।
जी बिल्कुल, इसके बात करते हैं हृदय की। तो हृदय मनुष्य का कितना कोष्ठकीय होता है? लारदे चार कोष्ठकीय होता है। कई इंसान कई प्रकार के बनाते हैं हृदय, कहीं ऐसा बनाते हैं, कहीं ऐसा नहीं होता, ऐसा ऐसा हृदय कुछ नहीं होता है, चार कोष्ठकीय हृदय होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है तो आपके फुफ्फुस इस शिराओं के माध्यम से, शिराओं के माध्यम से आपके इसमें आता है गुरुजी आलिंद में, आलिंद ये भी है आलिंद, दायां आलिंद बायां आलिंद और दायां नीले और जो बायां नीले होता है, ये चार कपाट इसमें होते हैं, बाइकास्पिड और ट्राइकास्पिड। इन कपाटों के वापस चिपकने से ही जो आवाज़ आती है हृदय में, जो हृदय की आवाज़ होती है वो कौन सी होती है गुरुजी? वो लबडब होती है। हृदय के जो कपाटों के चिपकने की आवाज़ होती है वो कौन सी होती है? लबडब होती है। और इसको हृदय किस, हृदय के जो धड़कन को सुनने वाला या हृदय की जो ध्वनि को सुनने वाला यंत्र क्या कहलाता है? वो होता है स्टेथोस्कोप, जो डॉक्टर के द्वारा सुना जाता है। ठीक है जी बिल्कुल। अब बात करते हैं हृदय से जिसे रक्त आएगा, रक्त आने के बाद जो दाएं आलिंद में आता है, दाएं आलिंद से दाएं नीले में, दाएं नीले से यहाँ से जो आपकी फुफ्फुसीय धमनी होती है, क्या होती है गुरुजी? फुफ्फुसीय धमनी। इस धमनी से जाता हुआ फिर यहाँ पे आता है फेफड़ों में, क्या आता है? फेफड़ों में। और फेफड़ों से वापस इसमें ओटो मिल जाती है, ओटो घुलनशील होने से वहां पे आती है वापस फुफ्फुसीय सिरों में, और फुफ्फुसीय सिरों से कहाँ जाता है लारदे? वापस आता है आपके इस दाएं आलिंद में, और दाएं आलिंद से दाएं नीले में, और नीले से फिर वापस ट्राइकास्पिड के माध्यम से वापस कहाँ आता है? फुफ्फुसीय जो आपके धमनियों में, कहाँ आता है? सॉरी धमनियों में आता है, और धमनियों से फिर शरीर के सारे अंग में पहुंचने का कार्य होता है। बात करते हैं धमनी में, तो धमनी में हमेशा शुद्ध रक्त होता है और आपके शिराओं में होती है उनमें अशुद्ध रक्त होता है। अशुद्ध रक्त का मतलब जिसमें ऑक्सीजन ना हो, और शुद्ध रक्त का मतलब जिसमें ऑक्सीजन हो। जबकि ये एक फुफ्फुसीय शिरा हो जाती है जिसमें शुद्ध रक्त होता है, क्योंकि फेफड़ों से फुफ्फुसीय शिरा में आता है रक्त, क्योंकि उसमें फेफड़ों से ऑक्सीजन मिल जाती है और फेफड़ों में ऑक्सीजन घुलनशील होकर के बाद आलिंद में आ जाती है। तो आलिंद में आने के लिए इस केवल फुफ्फुसीय शिरा शिरा होती है, उसमें जरूर शुद्ध रक्त होता है, क्योंकि उसके आगे फुफ्फुसीय लगा हुआ है, यह हमें ध्यान रखना है। केवल शिरा पूछ लिया जाए तो अशुद्ध रक्त होता है, यह भी आपको ध्यान में रखना। तो अशुद्ध रक्त, अशुद्ध रक्त बराबर शिरा जिसमें O2 घुलनशील ना हो, और शुद्ध रक्त का पूछ लिया जाए आपको तो शुद्ध रक्त का मतलब धमनी, मतलब धर्मेंद्र। अपन सब शुद्ध हैं, धर्मेंद्र शुद्ध शब्द है, इसीलिए शुद्ध धमनी में। ठीक है जी बिल्कुल। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
जी बिल्कुल। तो आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ तंदुरुस्त होंगे और आज की क्लास आपको समझ में आएगी। एक बार सेशन को दबा के इसको शेयर कर दीजिए, सभी बच्चों तक ये क्लास पहुंचा दीजिए, क्योंकि जो इस आज की जो अपनी क्लास हुई थी इसमें से लगभग छप्पन क्वेश्चंस दो आपके पूछे गए थे एग्जाम में अभी तक, तो सारे के सारे क्वेश्चंस इसमें अवेलेबल थे। क्लास ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए यहीं पे एक बार विराम लगाते हैं और आपसे इजाज़त चाहते हैं, जबकि आज की जो क्लास थी बड़ी इंपॉर्टेंट थी। सभी बच्चे इसको एक बार वापस देख लें, वापस पढ़ लें और एक बार सभी बच्चों को, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और इसी के बीच आपके इस बीच क्लास हैं इजाज़त चाहते हैं। जय हिंद, जय भारत।